नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो दोस्तों आज इस वीडियो में जो है हम लोग CGPSC का जो फर्स्ट पेपर है, GS का जो पेपर है, जो 2021 का जो पेपर है, जो 2022 में आयोजित हुआ, उसका हम लोग डिस्कस करेंगे। और यह जो है पूर्णतः आपके मॉडल आंसर पर आधारित है। सारे उत्तर जो हम डिस्कस करेंगे ये CGPSC जो द्वारा जो मॉडल आंसर जारी किया गया है उसके आधार पर डिस्कस करेंगे। इसे डिस्कस करने का मतलब ये है कि आने वाले आपके CGPSC और व्यापम का जो भी एग्जाम का आप तैयारी कर रहे हैं तो किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यह जो है इंपॉर्टेंट है। जो भी स्टूडेंट्स ये तैयारी कर रहे हैं आपके पटवारी अधीक्षक वगैरह का आगामी जो भी एग्जाम होगा तो ज़रूर इस क्वेश्चन को, सारे क्वेश्चन को ज़रूर करें, क्योंकि आप देख करके जब किसी क्वेश्चन को करते हैं तो आपको हमेशा के लिए याद भी हो जाता है। तो चलिए डिस्कस करेंगे हम लोग पहला क्वेश्चन, और यह जो है मॉडल उत्तर जो है आपके छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा जारी मॉडल उत्तर पर आधारित है। जो क्वेश्चन फाइनल अमेंडमेंट्स के बाद जो आंसर आएगा उसको अलग से आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन में ऑल प्रेस कर लीजिएगा। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट नोट, नोटिस बता दूं आपको मैं, सूचना कि आप जो है छात्रावास अधीक्षक और पटवारी का अगर तैयारी कर रहे हैं तो जल्द ही वीडियो लगातार जारी होने वाला है प्रैक्टिस सेट। चलिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। तो देखिए सही आंसर क्या है इसमें, फर्स्ट और देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया है, 1907 में कांग्रेस वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की थी। तो देखिए पहला सही आंसर है ये। नेक्स्ट पूछा गया था कथन है, इस अधिवेशन में कांग्रेस दो गुटों में विभाजित हो गई थी, यह भी सही है। और तीसरा जो है यह कथन गलत है। तो सी आपका आंसर सही लिया गया है आयोग के द्वारा। कौन सा आंसर सही लिया गया है, सी। सी जो है फर्स्ट सेकंड सही है किंतु थर्ड गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया था निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव करें। तो देखिए अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास 1871 में किया गया, गलत है, लेकिन सही आंसर इसका है सन 1881 में दस की जनगणना एक नियमित व्यवस्था बन गई। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, केवल सेकेंड, केवल सेकेंड मतलब सी आपका सही आंसर लिया गया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करते हुए सही विकल्प का चुनाव करें कह रहा है। तो देखिए सही विकल्प का चुनाव में चलिए पहला देखिए जस्टिस फजल अली, के एम पनिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू इसके सदस्य थे। तो देखिए ये सही आंसर आ जाएगा आपका फर्स्ट। और देखिए कौन सा सही है, सही, सही है करके पूछा गया है। और देखिए आपका थर्ड सही आ जाएगा, डी आपका सही आंसर लिया गया है फर्स्ट और थर्ड। तो संसद के पास पुनर्गठन कानून उन्नीस सौ छप्पन के तहत चौदह राज्य और छह केंद्र शासित क्षेत्र बनाए गए। तो देखिए इसके साथ साथ आपका जीके भी तैयारी होते जा रहा है। आप अगर अभ्यास कर रहे हैं तो शुरू से अंत तक जरूर बने रहें आप लोग। चलिए नेक्स्ट है आपका भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ के संबंध में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए कौन से कथन सही हैं, सही आंसर क्या हो जाएगा? ये जो है न्यायाधीश किसके बारे में बोला जा रहा है? न्यायाधीश यशवंत विष्णु चंद्रचूड़। तो देखिए ये भारत के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट है आपका, वे अब तक सबसे लंबी अवधि तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले व्यक्ति हैं। उनकी नियुक्ति नीलम संजीव रेड्डी के स्थान पर की गई। तो सही आंसर आ जाएगा ए, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही लिया गया है आपके आयोग के द्वारा आंसर। चलिए नेक्स्ट है, सबसे कम अवधि के लिए मुख्य न्यायाधीश कौन थे? सही आंसर है आपका कमल नारायण सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, चवालीसवें संविधान संशोधन के संबंध में क्या सही है? तो देखिए क्या सही नहीं है, सॉरी क्या सही नहीं है पूछा गया है। चवालीसवें संविधान संशोधन के संबंध में क्या सही नहीं है कह रहा है। तो सही तो आंसर क्या आ जाएगा, क्या सही नहीं? इस संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति चाहे तो तब तक मंत्रिमंडल के सुझाव को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है जब तक वह संतुष्ट नहीं है। तो यह जो है सही नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा डी आपका। बाकी ये जो तीनों दिया गया है ये सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, यदि किन्हीं कारणों से भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद के कार्यों का निर्वहन करता है तो उस अवधि के संबंध में कौन से कथन सही हैं? तो सही आंसर क्या लिया गया है यहाँ पर आयोग द्वारा? सेकेंड और थर्ड लिया गया है। मतलब देखिए यहाँ इस अवधि के लिए उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति का वेतन मिलेगा। यदि इस अवधि में उपराष्ट्रपति त्यागपत्र दे देते हैं तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के पद का निर्वहन करेंगे। तो सेकेंड और थर्ड क्या है, सही है आपका, सेकेंड और थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए ये स्टेटमेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बता दूं मैं आपको, ये यूपीएससी पैटर्न में पूछा गया है सीजीपीएससी इस साल। अब आपको पीएससी का जो भी तैयारी करना है तो थोड़ा डीप अध्ययन करना पड़ेगा, थोड़ा ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, इस हिसाब से आपको तैयारी करना पड़ेगा। अगला वीडियो हमारा जब भी आएगा पीएससी के लिए तो इसी लेवल में आपको तैयारी कराया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधेयक पारित करने के लिए संसद की संयुक्त बैठक से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा सही है, इनमें से कोई नहीं आंसर लिया है। मतलब ये जो तीनों ऑप्शन दिए हैं इनमें से कोई सा भी सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस राज्य के लोकसभा में लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है? ये क्वेश्चन एक बार और व्यापम में पूछ दिया गया क्वेश्चन है, तो मध्य प्रदेश सही आंसर आएगा आपका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन समिति लोकसभा के अधीन नहीं आती? तो देखिए आपके आयोग द्वारा डी आंसर लिया गया, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण समिति जो है लोकसभा के अधीन नहीं आती। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, भारतीय संसदीय समूह आईपीजी के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? तो सही आंसर क्या हो जाएगा डी, केवल थ्री सही है। लोकसभा का उपाध्यक्ष तथा राज्यसभा का उपसभापति समूह के पदेन उपाध्यक्ष होते हैं। यह आंसर आयोग द्वारा सही लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न केंद्र शासित प्रदेश का उनके बनने के वर्ष से सुमेलित कीजिए। तो देखिए दोस्तों सही आंसर है आपका बी, सही आंसर लिया गया है आयोग के द्वारा। तो ए का क्या होगा, देखिए यहाँ पर देखिए ए का क्या होगा, ये हो जाएगा फोर्थ लक्षद्वीप उन्नीस सौ छप्पन में, बी दमन दीव, दमन दीव जो है आपके कब है? उन्नीस सौ बैसठ में। चंडीगढ़ देख लीजिए, चंडीगढ़ है आपका उन्नीस सौ छियासठ में, और डी है आपका दादरा नगर हवेली, ये जो है दादरा नगर हवेली जो है उन्नीस सौ क्या है इकसठ में। तो ये आपका सही आंसर लिया गया है बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तेरहवां नंबर का क्वेश्चन, स्वायत्त जिला के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? तो स्वायत्त जिला के संबंध में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए आपके पहला सही है और थर्ड लिया गया आंसर। प्रत्येक स्वायत्त जिला परिषद में तीस सदस्य होते हैं। असम के स्वायत्त जिलों में भारतीय संसद द्वारा पारित कानूनों को निर्देशित करने का अधिकार राज्यपाल के पास है। तो ये आपका बी आपका सही आंसर लिया गया है आयोग द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वित्त आयोग के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए वित्त आयोग के संदर्भ में कौन से कथन सही है? तो केवल एक दे रहा है, आयोग में कुल पांच सदस्य होते हैं, यही सही है, बाकी सब क्या है गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मेल सही नहीं है? तो सी आपका आंसर लिया गया है आयोग द्वारा, नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे प्रयागराज, ये जो है सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ओलंपिया ओलंपिक्स 2020 के संबंध में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए कौन से कथन सही है, सही आंसर लिया है फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीनों सही है कह रहा है, मतलब ये जो तीनों ऑप्शन दिया गया है ये तीनों के तीनों सही हैं। ये आपके करेंट अफेयर से पूछा गया था और करेंट अफेयर में हम आपको पूरा डिटेल बताए थे, इसमें से पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट पूछा गया है, निम्न टेनिस टूर्नामेंट को उनके प्रारंभ होने के वर्ष से कालक्रमबद्ध में सजाएं। तो सही आंसर लिया है आपका सी को, विंबलडन, यूएस ओपन और फ्रेंच ओपन और दिया है ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो ये आपका सी सही है। इसको आप ट्रिक से भी याद करते हैं, V U V U V U F A ऐसे करके भी याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, J N U operating system के संबंध में क्या सही नहीं है? तो जे एन यू के संबंध में तो ये सही आंसर क्या लिया है, डी को लिया है। यह यूनिक्स के साथ कॉम कॉम्पेटिबल नहीं कॉम्पेटिबल नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, distributed denial of service attack क्या है? डी डी ओ एस। तो ये क्या है? सही आंसर एक साइबर अटैक है, बी को आपका सही आंसर लिया गया है। नेक्स्ट है, एन एफ वी आई सी का फुल फॉर्म क्या है? तो सही आंसर लिया था आपका बी, मतलब navigation with the Indian constellation, ये आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आवृत्ति मॉड्यूलेशन एफ एम, आवृत्ति मॉड्यूलेशन एफ एम, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आवृत्ति मॉड्यूलेशन एफ एम रेडियो वेव्स के बारे में क्या सही नहीं है? तो सही आंसर ए है आपका, मतलब ये जो है सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चंद्रयान टू अभियान के संबंध में क्या सही नहीं है? तो सी आपका सही आंसर लिया है, इस अभियान में चंद्रमा के उत्तरी ध्रुव को अन्वेषण के लिए लक्षित किया गया, मतलब ये सही नहीं है, ऐसा दिया है, बाकी सब सही है ए बी डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्कों को दी जाने वाली कोविशील्ड वैक्सीन के प्रत्येक डोज की मात्रा कितनी होती है? तो 0.5 एम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन से कथन सही हैं? तो सही आंसर लिया गया है ए को, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। गलवान नदी का नाम गुलाम रसूल गलवान के नाम पर पड़ा, सही है ये भी। नेक्स्ट है आपका गुलाम रसूल गलवान एक लद्दाखी खोजकर्ता, यह भी सही है। उन्होंने सर्वेंट ऑफ साहिब नामक एक अंग्रेजी पुस्तक लिखी, यह भी सही है। तो तीनों के तीनों सही है, मतलब ये आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, भारत और पुर्तगाल की सरकार ने भारत में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने के समझौता के लिए ज्ञापन हस्ताक्षर किया है, कहाँ विकसित किया जाएगा? तो ये लोथल गुजरात में विकसित किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, chief of defence of staff के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो सी आपका सही आंसर है, वह रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष होता है, ये सही नहीं है। बाकी ये जो ए, बी और डी दिया है ये सारे के सारे सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। तो देखिए इसमें बोल रहा है कौन सा सही है, तो केवल फर्स्ट सही है, डी आपका सही आंसर लिया है। गंजाम विद्रोह 1800 से 1805 के मध्य हुआ, आ, में हुआ, मतलब 1800 से 1805 में हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनें। तो सही आंसर लिया है यहाँ पर बी को, सेकेंड और थर्ड, मतलब विधि निर्माण के लिए अतिरिक्त सदस्यों की संख्या कम से कम 6 और अधिक से अधिक 12 कर दी गई। नेक्स्ट लिया गया है आपका तीसरा भी आपका सही है, प्रांतीय और क्रांति सॉरी केंद्रीय विषयों में किसी तरह का भेदभाव नहीं रखा गया। तो दोनों जो है सेकंड और थर्ड सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बयानवे के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुनें। तो सही आंसर लिया गया है केवल सेकंड को। कुल सदस्यों में से गैर सरकारी सदस्यों की संख्या 5 थी, मतलब डी आपका सही आंसर लिया गया है यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव करें। तो देखिए सही विकल्प का चुनाव करें, इसमें डी आपका सही आंसर लिया गया है। बोला है कि कथन फर्स्ट असत्य है परंतु कथन सेकंड सत्य है, मतलब जे डी डाना ने भारतीय उपमहाद्वीप चट्टानों भूगर्भिक इतिहास के लिए विशेष भूगर्भिक समय मापक तैयार किए। ये गलत है, कथन असत्य है बोल रहा है, सत्य नहीं है, लेकिन ये जो कथन है सेकेंड ये सत्य है कह रहा है। भूगर्भिक समय के मापक के अनुसार आर्कियन, पौराणिक, ये द्रविड़ियन, ये वाला जो दिया है ये सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए युगों का सही कालक्रम को चुने, जो सबसे पुराना है वह सबसे पहले आएगा। तो बी आपका सही आंसर लिया है, इओसीन, मायोसिन, प्लायोसिन, प्लास्टोसिन और होलोसिन। इस तरह को देखते हैं, जैसे ए का निम्नलिखित भूगर्भिक विरासत स्थल को उसके स्थान से सही मिलान करें। तो देखिए ए का क्या आएगा, ए का आपका आ जाएगा थ्री आ जाएगा, तिरुचिरापल्ली राष्ट्रीय काष्ठ जीवाश्म पार्क। बी का क्या आ जाएगा आपका, तो बी का आ जाएगा आपका शिवालिक सिरमौर, और सी का आ जाएगा आपका चित्तौड़गढ़, डी का आ जाएगा आपका फर्स्ट।
इस तरह से आपका ये सही आंसर लिया गया है सी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं। नेक्स्ट आपका निम्न कथनों के आधार पर सही विकल्प का चुनाव करें। तो देखिए इसमें डी आपका सही आंसर लिया है, पहला असत्य है परंतु सेकंड सत्य है। प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत उन्नीस सौ सड़सठ में एच एच हेस ने दिया, ये असत्य है। और सेकंड प्लेट विवर्तनिकी समुद्र तल का विस्तारण सिद्धांत पर आधारित है, ये सही है सेकंड। तो डी को आपका सही आंसर लिया है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित हिम नदी को उसकी लंबाई के घटते क्रम में सजाएं। सी आपका सही आंसर लिया है, हिस्पर, बियाफो, द्रांगद्रुंग, सोनापानी और बाराशिगरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों को वहां निर्मित बड़े बांधों की संख्या के आधार पर घटते क्रम में सजाइए। सही आंसर लिया है ए, मतलब मध्य प्रदेश के बाद गुजरात, फिर राजस्थान, तेलंगाना, फिर आंध्र प्रदेश। मतलब निर्मित बड़े बांधों की संख्या के आधार पर घटते क्रम में सजाना है, मतलब जहां ज़्यादा है उसके बाद कम वाले को। चलिए नेक्स्ट है आपका U N F C C C O P twenty six अधिवेशन में भारत द्वारा दी गई प्रतिबद्धता के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो सही आंसर लिया है आपका भारत जो है 2030 तक अपनी ऊर्जा जरूरतों को 60% पूर्ति अक्षय ऊर्जा में करेगा, ये सही नहीं है, नहीं है पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है। इसमें बोला है कि निम्नलिखित व्यक्ति को उसके क्षेत्र के साथ सुमेलित कीजिए, उन्हें पद्मश्री 2021 पुरस्कार प्रदान किया गया। तो देखिए क्या क्या है, बी आपका सही आंसर लिया गया है। तो देखिए इसमें क्या है, सुजीत चट्टोपाध्याय ये साहित्यिक और शिक्षा है। आपके बी जो है समाज कार्यकर्ता है, ये सुलित्रिम चंजोर और आपके पूर्णमासी जानी ये कला से संबंधित हैं, ये दिया हुआ है। और बाकी जो बच गए डी आपका, ये जो है आपके सार्वजनिक मामले। तो इस तरह से इसका आंसर बी सही लिया गया है आयोग द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उचित और लाभकारी मूल्य निम्न में से किस फसल के लिए सम, ए, किस फसल से संबंधित है? तो जो व्यापम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो चलिए किस कौन सा आंसर आ जाएगा, ये गन्ना जो है, ये आपका सही आंसर लिया गया है। नेक्स्ट है आपका थोक मूल्य सूचकांक की गणना में विनिर्मित उत्पाद का महत्व, सही आंसर लिया गया है चौंसठ दशमलव दो तीन प्रतिशत बी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत का विशेष आहरण अधिकार प्रतिशत का वोट कितने प्रतिशत है क्रमशः? तो ये ए आंसर सही लिया गया है two point seven five percentage and two point six three percentage, A आपका सही आंसर लिया गया है। नेक्स्ट है आपका आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार निम्न राज्यों को दुग्ध उत्पादन के आधार पर घटते क्रम में सजाएं। तो सही आंसर है बी लिया गया है, मध्य प्रदेश के बाद गुजरात, फिर पंजाब, फिर हरियाणा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वायरस के संदर्भ में क्या सही नहीं है कह रहा है, इसी को आपको ध्यान रखना होता है। तो सी सही नहीं है, डीएनए पर आधारित वायरस अधिकांशतः सिंगल क्या दिया है, स्टैंडर्ड होता है, तो सी आपका सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, कृषि जनगणना के संदर्भ में कौन से सही हैं? तो कृषि जनगणना के संदर्भ में कौन से सही हैं, तो आपका ए आंसर लिया है फर्स्ट सेकंड थर्ड है, मतलब ये जो तीनों दिया है ये तीनों सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस परिस्थितियों में एक कंटेनर में भरे हुए कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं के बीच की दूरी बढ़ेगी? तो क्या आंसर लिया गया है, चलिए देखते हैं। डी लिया गया है, मतलब फर्स्ट और सेकेंड, मतलब कंटेनर का आयतन बढ़ाने पर यह सही लिया गया है, और सेकेंड कंटेनर से कुछ कार्बन डाइऑक्साइड गैस लीक होने पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति ये दिया है फोर के हर्ट्ज, उसकी तरंग दैर्ध्य पैंतीस सेंटीमीटर, वह तीन किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लेगी? तो सही आंसर लिया है B, two point one four second. चलिए ग्लूकोज के विखंडन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? 46 नंबर का क्वेश्चन, इसका आंसर लिया है सेकेंड और थर्ड, मतलब कौन सा सही कह रहा है? तो देखिए ऑक्सीजन के अभाव में ये वाला जो दिया है पायरुवेट लैक्टिक एसिड के रूप में परिवर्तित होता है, सही है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में पायरुवेटेड कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल के रूप में परिवर्तित होता है, तो सेकेंड और थर्ड सही लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयगिरी और दिया है खंडगिरी गुफाओं के संदर्भ में कौन से सही हैं? तो सही है फर्स्ट और सेकंड सही है, मतलब पहला इनमें प्राकृतिक कृत्रिम दोनों गुफाएं हैं, और सेकंड इनमें अट्ठारह खंडगिरी अट्ठारह तथा खंडगिरी पंद्रह गुफाएं हैं, उदयगिरी में अट्ठारह तथा खंडगिरी में पंद्रह गुफाएं हैं। तो पहला और क्या है सेकंड सही लिया गया, सी आपका सही आंसर। नेक्स्ट है विशुद्ध, ये लिखा है विशुद्धि मग्न के रचयिता कौन है? तो सही आंसर है बुद्ध घोषा। कौन है? बुद्ध घोषा। नेक्स्ट लिया गया है क्वेश्चन दिया गया था परमवीर चक्र वीरता के संबंध में क्या सही है? तो देखिए क्या सही है कह रहा है, तो बी इसका सही आंसर लिया गया। इसके पदक पर इंद्र वज्र की चार प्र, प्र, प्रतिकृति अंकित होती है, तो ये बी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कढ़ाई कलाओं उससे संबंधित राज्य को सुमेलित कीजिए। तो कौन सा आंसर लिया गया है? यहाँ पर डी आपका सही आंसर लिया गया है। कौन सा आंसर? डी आपका सही लिया गया है। तो देखिए ए का एक आपका सेकंड है, फुलकारी पंजाब है। बी का लिया गया है आपका, बी का फोर लिया गया है धर धरनिया गुजरात, और सी का लिया गया है आपका कर्नाटक कसुटी का, और करचोबी का लिया गया है आपका राजस्थान। तो इस तरह से डी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लाल बंगला किस जनजाति से संबंधित है, ये पूछा गया था। तो इसे तो कई बार हमारे चैनल में आपको पढ़ाया गया था, कई बार बताया गया था, डिस्कस किया गया था इस क्वेश्चन को। सही आंसर भुंजिया है, लिया भी गया है। चलिए चांग देवी का देवालय किस जिले में है? तो सही आंसर कोरिया लिया गया है बी। नेक्स्ट है, ध्यान रखिएगा आप लोग व्यापम जो भी एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, याद रखिएगा इन सब क्वेश्चन को भी जो राज्य से कर रहे हैं। राज्य सरकार ने ग्रामीण संस्कृति संरक्षण के लिए किन दिवसों पर सार्वजनिक अवकाश घोषित किया है? उपरोक्त सभी, हरेली तीज पर भी, विश्व आदि दिवस पर भी और कर्मा जयंती पर भी। तो सही आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी। चलिए, छत्तीसगढ़ में पहली बार राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन कब किया गया? तो सही आंसर है आपका सत्ताईस से सॉरी सत्ताईस से उनतीस दिसंबर 2019 के बीच ये आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, ग्राम गढ़ बंगाल के चेंद्रू मंडावी को किसके लिए जाना जाता है? तो सही आंसर लिया गया है बतरा, ये क्या है, बस, बस्तरांचल के हॉलीवुड का पहला हीरो।
याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं आपके सीजी व्यापम के क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए। निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प दीजिए। देखिए सी केवल वन सत्य है, मतलब राजमाता फुलवा देवी कांगे का संबंध प्रसिद्ध आदिवासी व्यक्तित्व कंगला मांझी से है, यही आपका सही है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। यहाँ भी दिया गया है, इसका आंसर क्या लिया गया है? तो इसका आंसर सी लिया गया है, मतलब आसुम, सॉरी क्या दिया गया है, आमुस। आमुस का मतलब है सावन, और यहाँ बी से देखिए सरहुल, तो सरहुल का चैत में है कह रहा है, और सी का आपका दिया है नवाखाई का भादो, और आपका डी का दिया है दशहरा कहाँ, तो क्वार में दिया है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है अंठावन, अंठावन नंबर का क्वेश्चन है, 58 नंबर का। निम्नलिखित जनजातियों को क्या दिया है, उसके मुख्य निवास क्षेत्र से सुमेलित कीजिए। तो देखिए सी आपका सही आंसर लिया गया है यहाँ, कौन सा, सी आपका सही आंसर लिया गया है। मतलब देखिए क्या, पहाड़ी कोरबा, तो पहाड़ी कोरबा कहाँ है, तो ये पहाड़ी कोरबा जसपुर में, सभी जानते हैं आप लोग। और बी भुंजिया, भुंजिया कहाँ है, तो भुंजिया गरियाबंद में। बिंझवार कहाँ है, तो बिंझवार आपके बलौदा बाजार और भाटापारा क्षेत्र में है। अबूझमाड़िया कहाँ है, नारायणपुर। एकदम सिंपल है ये, आप सभी से बना भी होगा ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न शासकों को उनके राजवंशों के साथ सुमेलित कीजिए। तो ये आंसर लिया गया है, सी आपका सही आंसर लिया गया है, मतलब ए। अब देखिए कन्हर देव छिंदक नागवंश से, ध्यान रखिएगा इसे, इसलिए मैं डिस्कस करके बता रहा हूँ, टाइम लगेगा आपको, लेकिन आने वाले एग्जाम में आपको याद भी रहेगा, और अगर रिपीट किया जाता है क्वेश्चन तो आपसे बनने वाला है। तो कन्हर देव छिंदक नागवंश। अब देखिए स्कंद वर्मन नलवंश। अब देखिए आपका है दुर्गराज, तो दुर्गराज सरबपुरी वंश, और हर्षगुप्त पांडु वंश। तो ये सी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मराठा सूबेदारों के नाम काल क्रम अनुसार सजाइए, तो सही आंसर आ जाएगा आपका सी। तो देख सही आंसर आपका क्या आ जाएगा, थर्ड है, पहले क्या आ जाएगा थर्ड, फिर उसके बाद फर्स्ट, फर्स्ट होगा विट्ठल राव दिनकर, फिर उसके बाद केशव गोविंद, फिर उसके बाद भीका गोपाल, फिर उसके बाद आखिरी आएगा जदूराव दिवाकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तैंतीस में गांधी जी को भाषण देने के लिए आमंत्रित करने वाले राजकुमार कॉलेज के प्राचार्य का नाम क्या था? तो सही आंसर है स्मिथ पियर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित समाचार पत्रों को उनके संपादकों से सुमेलित कीजिए। तो सही आंसर क्या लिया गया यहाँ पर, डी लिया गया है। अब देखिए सूर्योदय, ये जो सूर्योदय है ये कन्हैया लाल वर्मा। अब देखिए आपका बी जो है, बी क्या है आलोक, तो ये आपका आ जाएगा केशव प्रसाद। प्रकाश का आ जाएगा यदुनंदन, आपका प्रकाश का क्या आ जाएगा यदुनंदन प्रसाद, और है वंश का आ जाएगा आपका उदय प्रसाद। क्या उदय प्रसाद, तो डी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के काल में 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार किए गए नेताओं को उसके स्थान से सुमेलित कीजिए। तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, सही आंसर क्या लिया गया है, सी लिया गया है आपका सही आंसर। तो देखिए याकूब अली, क्या याकूब अली, तो याकूब अली रायपुर। अब देखिए बी दिया गया हरनारायण वाजपेयी, तो ये है बिलासपुर।
अब देखिए सी आपका लक्ष्मण सिंह देशमुख, तो इसका लिया गया है फर्स्ट दुर्ग। Why we Tamaskar, ये लिया गया है बेमेतरा, इनका क्या है, बेमेतरा से है। चलिए नेक्स्ट है, भौगोलिक परिस्थिति, सामाजिक व्यवस्था, भूमि की व्यवस्था के कारण छत्तीसगढ़ में जनजातियों का अस्तित्व नैसर्गिक व अनिवार्य रहा, यह कथन किसका है? तो यह कथन मिस्टर जेनकिंस, किसका? जेनकिंस। चलिए नेक्स्ट है, द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन में जुलूस का नेतृत्व करते हुए डॉक्टर राधाबाई को कब गिरफ्तार किया गया था? तो 13 जून 1932 आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनांदगांव के राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना से संबंधित नहीं है? तो राजूलाल शर्मा, बाकी ये जो तीनों जो हैं उससे संबंधित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में छत्तीसगढ़ का सकल घरेलू उत्पाद अनुमानित है। तो सही आंसर क्या लिया गया है आपका यहाँ पर? सेकेंड, थर्ड और फर्स्ट ये लिया गया है। चलिए सी आपका सही आंसर लिया गया है, मिलान कर लीजिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट है आपका, छत्तीसगढ़ में प्रवाहित बनास नदी के संबंध में निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने। तो देखिए यहाँ पर दिए गए सी आपका सही आंसर लिया गया है, फर्स्ट थर्ड, इसका उद्गम मांझा टोली की पहाड़ी से होता है, पहला सही लिया गया है। थर्ड, यह ग्राम डेम्भा के पास सोन नदी में मिल जाती है। तो देखिए दोनों क्वेश्चन है आपके, ये दोनों क्वेश्चन आपके क्या हैं, सही हैं। चलिए नेक्स्ट है, राज्य में चर्चित स्थल सुमेलित कीजिए। तो देखिए बी आपका सही आंसर लिया गया है। इसमें देखिए ए, जैसे टमाटर की राजधानी आप सभी जानते हैं ये लुड़ेग है। चावल अनुसंधान केंद्र ये क्या है, लावांडी है, आप सभी जानते हैं। किसान शॉपिंग मॉल ये कहाँ है, राजनांदगांव में है, और ये पूछा भी जा चुका था पीएससी में। कोसा अनुसंधान केंद्र कहाँ है, बस्तर में। तो इस तरह से आपका सही आंसर बनता है पूरा टोटल। अब चलिए देखते हैं सेवेंटी नंबर के क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो सेवेंटी नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें देखिए ये आंसर लिया गया है, दोनों कथन ए एवं आर सत्य है, कथन ए आर को स्पष्ट करता है। तो देखिए मतलब वर्ष दो हज़ार सत्रह अट्ठारह में कृषि वृद्धि बहुत कम दर्ज की गई, 2017-18 में कई जनपद सूखे समस्या से जूझ रहे थे। तो ये दोनों सही है और दोनों फर्स्ट कारण दूसरे का व्याख्या करता है, ये आंसर लिया गया। चलिए नेक्स्ट है, विपणन वर्ष 2019-20 में क्रमशः किस जिले में सर्वाधिक सबसे कम धान खरीदी की गई है? तो जांजगीर चांपा और दंतेवाड़ा, ये आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटासी मिट्टी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ए आपका ये सही नहीं है, यह मिट्टी अधिकांशतः भाटा मिट्टी की अपेक्षा अधिक तथा कनार मिट्टी की अपेक्षा कम ऊंचाई पर पाई जाती है, यह सही नहीं है, बाकी जो दिया है ये सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन, इसमें क्या है, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और सही उत्तर चुनिए। तो देखिए सही आंसर लिया गया आपका बी, केवल सेकेंड और केवल थर्ड। तो देखिए सेकेंड मतलब केवल सेकेंड और थर्ड, छत्तीसगढ़ राज्य में जीएसडीपी में सर्वाधिक योगदान कृषि क्षेत्र का सही है।
थर्ड है छत्तीसगढ़ राज्य में कृषि को प्राथमिकता क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है, तो बी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है आपका 74 नंबर का, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो कौन से कथन सही है? फर्स्ट और सेकंड लिया गया है। तो सातवाहन वंश की शक्ति क्षीण होने के बाद वाकाटक वंश ने अपना राज्य स्थापित किया, सही है। वाकाटक वंश का पहला राजा प्रवरसेन प्रथम हुआ, यह भी सही है। तो स्टेटमेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह से तैयारी करना पड़ेगा पीएससी का। चलिए नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के धान की किस्म को सन 2021 में भौगोलिक संकेतक प्रदान किया गया, तो जीरा फूल को जीआई टैग प्रदान किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नगरीय स्थानीय निकायों पर राज्य शासन द्वारा नियंत्रण किया जाता है। तो सही आंसर क्या लिया गया है आपका? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सही आंसर डी लिया गया है। ए, बी और सी सही है, मतलब विषय मामलों में, और देखिए क्या दिया गया है बी वित्तीय मामलों में, और क्या दिया गया है सी कार्मिक मामलों में। तो ये देखिए, सॉरी विषय नहीं है, विधायी मामलों है। ए विधायी मामलों में, ए बी सी है वित्तीय मामलों में और कार्मिक मामलों में, तो तीनों आपका सही लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, नीचे दिए, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक कथन ए दूसरा कथन कारण ये है। तो इसमें क्या है देखिए, इसमें आंसर क्या दिया गया है, दोनों कथन ए तथा आर सही है। कथन ए आर का सही क्या करता है, स्पष्टीकरण। ये आंसर जो है दोनों कथन ए तथा आर सही है तथा कथन ए का सही स्पष्टीकरण आर है, तो ए को सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है आपका 78 नंबर का, संविधान के चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे में निम्न में से किसका प्रावधान किया गया है? तो देखिए इसमें आंसर लिया गया है बी फर्स्ट सेकेंड थर्ड और फोर्थ, मतलब ये सही उत्तर कूट के अनुसार सही उत्तर चुनिए कह रहा है। तो पहला दूसरा तीसरा चौथा ये सारे क्या हैं चुना गया, मतलब सारे आंसर लिया गया है। मतलब नगर पालिका समितियाँ, वार्ड समितियाँ, महानगर आयोजन समितियाँ और जो है जिला आयोजना समितियाँ, चौहत्तर संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के अनुसार किसका प्रावधान किया गया है, तो चारों का प्रावधान किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए राज्य विधायिका के से संबंधित अनुच्छेदों को सुमेलित कीजिए। देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया, तो सी आपका सही आंसर लिया गया है। तो इसमें क्या गया, राज्यों की विधायिका का गठन अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। अब देखिए विधानसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष ये दिया गया अनुच्छेद 178, सदस्यों को वेतन भत्ते ये दिया गया है आपका अनुच्छेद एक सौ पंचानवे, वित्त विधेयक की परिभाषा ये दिया गया है आपका अनुच्छेद 199 में। तो ये सी आपका सही आंसर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो ये क्वेश्चन ए बी और ए सॉरी ए सी और डी सही आंसर लिया गया है। सुमेलित है पूछ रहा है, तो देखिए ए सुमेलित है और आपका सी सुमेलित है और आपका डी सुमेलित है, बाकी बी सुमेलित नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 81 नंबर का क्वेश्चन। इसमें क्या कहा गया है देखिए नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन ए और आर कारण, कथन ए को कथन ए तथा दूसरे को आर कहा गया है। तो देखिए इसमें सही आंसर लिया गया है, दोनों कथन ए तथा आर सही हैं, कथन ए आर का सही स्पष्टीकरण कारण आर है, सही स्पष्टीकरण कारण आर है, ये दिया गया है। तो देखिए कथन ए में क्या दिया गया है, जिले न्यायाधीश जिले का सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी होता है। कारण में क्या दिया गया है, जिला अधिकारी के पास, जिला न्यायाधीश न्यायाधीश के पास न्यायिक एवं प्रशासनिक दोनों प्रकार की शक्तियां होती हैं। उनके पास जिले के अन्य सभी अधीनस्थ न्यायालयों के ऊपर पर्यवेक्षी शक्ति भी है। तो देखिए दोनों क्या बोल रहा है, कथन ए तथा आर दोनों सही हैं, ए का सही स्पष्टीकरण है, मतलब कथन ए का सही स्पष्टीकरण है, आर ये बोला जा रहा है। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट बन सकता है आगामी एग्जाम के लिए क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट है, राज्य शासन के कार्यों की प्रक्रिया के सिद्धांतों का निर्माण करने वाली प्रमुख शक्ति कौन सा है? तो सचिवालय है, डी सही जानते हैं आप आंसर इसका। नेक्स्ट है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन ए और आर को कारण कहा गया है। देखिए इसमें आंसर क्या लिया गया है, दोनों कथन सही हैं, दोनों कथन ए आर दोनों सही हैं, कथन ए का सही स्पष्टीकरण आर है। तो क्या आ जाएगा, न्यायालय। कथन में क्या कहा गया, न्यायालय मंत्रियों द्वारा राज्यपाल को दी गई सलाह की समीक्षा नहीं कर सकता। कारण में कहा गया भारतीय संविधान में राज्यों के मंत्रियों के लिए विधिक उत्तरदायित्व नहीं है। उपर्युक्त दोनों वक्तव्यों के संदर्भ में कौन से सही है बोला गया है, तो दोनों सही हैं और ए का सही स्पष्टीकरण आर है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छुरी की पहाड़िया का अधिकांश भाग किस जिले में है? तो किस जिले में है? कोरबा जिले में है। ए आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, पांचवें राष्ट्रीय पांचवें राष्ट्रीय परिवार एवं स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21 के अनुसार छत्तीसगढ़ में सकल प्रजनन दर जो है कितनी है? तो सही आंसर है 1.8%। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलगेर नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो सही आंसर है बैलाडीला पहाड़ी, ए लिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित सीमेंट कारखाने को कारखाने प्रदेश में किस तहसील जिले में स्थित है, सुमेलित कीजिए। तो देखिए इसका आंसर क्या लिया गया है आपका, बी आपका सही आंसर लिया गया है। मतलब देखिए सीमेंट, श्री सीमेंट ये कहाँ है आपका, बलौदा बाजार। अल्ट्राटेक सीमेंट ये कहाँ है आपका, सिमगा। और जे के लक्ष्मी सीमेंट ये कहाँ है आपका, अहीवारा। और सेंचुरी सीमेंट ये कहाँ है आपका, तिल्दा। तो बी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ में खनिज भंडार एवं उनके क्षेत्र को सुमेलित कीजिए। तो सही आंसर क्या लिया गया है आपका, सी लिया गया है। तो देखिए क्या है, हीरा। हीरा क्या है, हीरा में आ जाएगा आपका जांगड़ा क्षेत्र, खनिज भंडार हीरा का क्षेत्र क्या है, जांगड़ा। और चूना पत्थर दिया गया है, तो चूना पत्थर आपका है झीपन। मैंगनीज आपका दिया गया है परसौली, और आपका गार्नेट दिया गया है लाटापारा। तो सी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो देखिए इसमें क्या आंसर है, मांड। मांड क्या आ जाएगा आपका, मांड जो है आपका मैन पार्ट। नेक्स्ट है आपका बनास आ जाएगा आपका देवगढ़ की पहाड़ी। जोंक आ जाएगा आपका सोनबेरा पठार और केलो आ जाएगा आपका लुड़ेग। तो बी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनौला का उत्तर बताइए। देखिए, बिना पंख के सुवा उड़ी चलत आकाश, रंग रूप इनके नहीं, मरे न भूख प्यास। सही आंसर क्या है आपका? सी लिया गया है, आत्मा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाते हैं। प्रस्तुत हाना किस अर्थ में बोला जाता है? तीन तिखार महाविचार मतलब अंतिम निर्णय, सी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रस्तुत हाना में संकेत है, किस बात का संकेत है? फूटा करम के फूटा दोना पेज गंवागे चारों कोना। तो सही आंसर अभागे को क्या लिया गया? अभागे को सहारा न मिलना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या हो सकता है इस जनौला का जाने? तो देखिए, एक हड़िया जेमा दो रंग के पानी मतलब अंडा को लिया गया है, सी आंसर। चलिए पंचानवे नंबर का क्वेश्चन है, निम्न काव्यांश किस गाथा से उद्धृत है? बड़ सैताधारी लक्ष्मण जति जोगी। तो कहाँ से उद्धृत है ये? तो सही आंसर लिया गया है आपका फूल बामन, डी आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न रचना किसकी है? चारों डहर सवाल उगे है, ये जो है मुकुंद कौशल की रचना, ये आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट है आपका 97 नंबर का क्वेश्चन, मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के संबंध में क्या सही है? तो देखिए क्या सही है, इसमें केवल तीसरा ही सही है, मतलब इस योजना के तहत वृक्षारोपण हेतु हाईटेक नर्सरी की स्थापना हेतु कंपा फंड का उपयोग किया जा सकता है, तीसरा आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इस राज्य अलंकरण पुरस्कार 2021 के संबंध में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो क्या क्या है? डी आपका सही आंसर लिया गया है, मतलब गुंडाधुर सम्मान। तो देखिए गुंडाधुर सम्मान क्या है? कुमारी रोहिणी साहू और खूबचंद बघेल, मुकेश चौधरी और जो है आपका सी वीर नारायण जानकी प्रसाद मिनी माता कल्याण देशमुख। तो डी आपका सही आंसर लिया गया है। कौन सा को? डी को आपका सही आंसर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 99 का, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तो आपका बी आपका सही आंसर लिया गया है। बी में आप मिलान कर लीजिए किसमें किसमें वह सुमेलित नहीं है। चलिए आखिरी नंबर का क्वेश्चन है 100 नंबर का, छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार निम्नलिखित जिलों को महिलाओं की साक्षरता दर के संदर्भ में घटते क्रम में सजाएं। तो सही आंसर है राजनांदगांव के बाद कोरबा, कोरबा के बाद महासमुंद, महासमुंद के बाद नारायणपुर। तो इतने क्वेश्चन पूछा गया था, 100 क्वेश्चन। आगामी वीडियो जो है दोस्तों बता दूं मैं, अगर आप छात्रावास अधीक्षक पटवारी की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जल्द ही आपका प्रैक्टिस सेट जारी होने वाला है, मैं सब पर भी वीडियो आएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।